हेलो एवरीवन, मैं Saurabh Dilliwar आप सबका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर, जहां हम लोग भारत का इतिहास कवर कर रहे हैं, ठीक है। और भारत के इतिहास में अभी क्या पढ़ते हैं, प्राचीन भारत का इतिहास हम लोग देख रहे हैं, जहां आज लोग, आज हम लोग एक नया टॉपिक गुप्त साम्राज्य स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। गुप्त वंश या फिर गुप्त साम्राज्य के बारे में हम लोग आज देखने वाले हैं। तो ये गुप्त आए कहां से, ठीक है, और भारत की राजनीति में, भारत के इतिहास में इनका क्या महत्व है, ये आज हम जानने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो गुप्त थे, ठीक है, पिछली क्लास में हम लोग क्या पढ़े हैं, मौर्योत्तर काल के पढ़े, बारे में पढ़े हैं। और मौर्योत्तर काल में मैं बताऊं भारतीय शासकों के बारे में, शुंग, कण्व और सातवाहन, ये हम लोग पढ़े हैं, ठीक है। लेकिन बगल में जब मैं फ्लो चार्ट बनाया हूं तब लिखा था क्या, भारतीय शासक और विदेशी शासक, वहां पर शक थे, पार्थियन थे और कुषाण भी थे। कौन थे? कुषाण। और ये जो गुप्त है ये आरंभ में क्या थे, आरंभ में क्या थे, ये प्रयाग के कौशाम्बी क्षेत्र में कुषाणों के सामंत थे। क्या थे ये? कुषाणों के सामंत थे, जिन्होंने बाद में सत्ता हासिल कर ली और गुप्त वंश की स्थापना की। आरंभ में क्या थे? कुषाणों के सामंत थे। कहां पर? प्रयाग के कौशाम्बी क्षेत्र में। और बाद में उन्होंने सत्ता हासिल करके एक गुप्त साम्राज्य की, मतलब एक नए साम्राज्य की, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, गुप्त साम्राज्य की स्थापना की है। क्लियर है ये? उदय कहां से हुआ है, ओरिजिन कहां से इनका? ये आरंभ में क्या थे, प्रयाग के कौशाम्बी क्षेत्र में कुषाणों के सामंत थे, बाद में उन्होंने सत्ता हासिल कर लिया, बाद में सत्ता हासिल कर लिया और शासन करना आरंभ कर दिया है। एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, गुप्त वंश के बारे में जानकारी कहां से मिलती है, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चार मार्क्स में पूछ सकते हैं। तो गुप्त वंश को जानने के बहुत सारे स्रोत हैं और इन स्रोतों को दो पार्ट में क्लासिफाई किया गया है। पहले कौन से हैं? अभिलेखीय स्रोत। पहले कौन से हैं? अभिलेखीय स्रोत स्रोत। दूसरे क्या है? साहित्यिक स्रोत, ठीक है, थोड़ा फंबल कर गया मैं, ठीक है। जानकारी दो टाइप की है, एक अभिलेखीय स्रोत है, दूसरे क्या है? साहित्यिक स्रोत है। अब देखते हैं सबसे पहले अपन अभिलेखीय स्रोतों के बारे में, कौन कौन से अभिलेख मिले हैं गुप्त वंश को जानने के, ठीक है। लाइंस लिखेंगे आप लोग, कोशिश करना कि यहीं से याद हो जाए आपको, ठीक है। सबसे पहले क्या मिला है? समुद्रगुप्त के दो अभिलेख मिले हैं, कौन कौन से? प्रयाग प्रशस्ति और एरन प्रशस्ति। किसकी है ये? समुद्रगुप्त। किसका अभिलेख है ये? समुद्रगुप्त का अभिलेख है। कौन सा? प्रयाग प्रशस्ति और एरन प्रशस्ति। क्लियर है ये? उसके बाद चंद्रगुप्त द्वितीय का, किसका? चंद्रगुप्त द्वितीय का दो अभिलेख मिले, कौन कौन सा? मेहरौली प्रशस्ति और मथुरा स्तंभ लेख। किसका ये? चंद्रगुप्त द्वितीय का। याद करने की कोशिश करना, ठीक है। समुद्रगुप्त क्या है? प्रयाग प्रशस्ति और क्या है? एरन प्रशस्ति। वही चंद्रगुप्त द्वितीय क्या है?
मेहरौली प्रशस्ति और मथुरा स्तंभलेख। क्लियर है? इसके पश्चात चंद्रगुप्त द्वितीय की एक पुत्री है। चंद्रगुप्त द्वितीय की एक क्या है? पुत्री है। उनका नाम क्या है? प्रभावती। नाम क्या है? प्रभावती। और उस प्रभावती के दो ताम्रपत्र है। कौन कौन से हैं? रिद्धिपुर ताम्रपत्र और पूना ताम्रपत्र। और इन ताम्रपत्रों से भी गुप्त वंश के बारे में जानकारी मिलती है। किसका है यह ताम्रपत्र? चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री प्रभावती का है। कौन कौन सा? रिद्धिपुर ताम्रपत्र और पूना ताम्रपत्र। क्लियर है? याद रखना इसको। इसके पश्चात है कौन? कुमार गुप्त। कौन आते हैं? कुमार गुप्त, जिनके बारे में जानकारी या फिर इनका अभिलेख कहां से मिला है? भेलसर से और मंदसौर से। मंदसौर और भेलसर से कुमार गुप्त का अभिलेख प्राप्त हुआ है, जिससे गुप्त वंश के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है। इसके अलावा क्या है? स्कंद गुप्त का भीतरी अभिलेख और भानुगुप्त के एरन अभिलेख से भी गुप्त वंश के बारे में जानकारी मिलती। कौन कौन से हैं? स्कंद गुप्त का भीतरी अभिलेख और भानुगुप्त के एरन अभिलेख से भी गुप्त वंश के बारे में जानकारी मिलती है। ठीक है, इसके अलावा क्या है? अजंता एवं बाघ की गुफाएं। अजंता एवं बाघ की गुफाओं से भी गुप्त काल के बारे में कुछ जानकारियां हमें मिलती है। ये सब क्या था? गुप्त वंश को जानने के अभिलेखी स्रोत कौन कौन से हैं, ये हम देखें इस वाले कॉलम में। अब देखते हैं गुप्त वंश को जानने के साहित्यिक स्रोत कौन कौन से हैं। ठीक है, सबसे पहले क्या है? पुराण। पुराणों के माध्यम से गुप्त वंश के बारे में जानकारी मिलती है, सबको पता है। ठीक है, उसके पश्चात कालिदास जी की रचना नाम क्या है? रघुवंशम। ठीक है, कालिदास जी की रघुवंशम से गुप्त वंश के बारे में जानकारी मिलती है। इसके अलावा क्या है? विशाख दत्त की मुद्रा राक्षस। ठीक है, विशाख दत्त की मुद्रा राक्षस। ये सब जितने पॉइंट लिखा ना मैं, इन सबसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि मुद्रा राक्षस किस, किसकी रचना है, या फिर इनमें से कौन सी रचना कालिदास जी की है या कालिदास जी की नहीं है, ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है। इसी कारण जो भी लिखवा रहा हूं मैं वो आपको याद करना है। ठीक है, अगला क्या है? बाणभट्ट का हर्षचरित। अपन पहले भी देख चुके हैं कि बाण हर्षचरित किसकी रचना है? बाणभट्ट की रचना है। इसके पश्चात विशाख दत्त जी की एक और रचना है, कौन सी? देवी चंद्रगुप्तम। ठीक है, इसी रचना ये विशाख दत्त की रचना है, कौन सी? देवी चंद्रगुप्तम। ये क्या है? साहित्यिक स्रोत है। इसके अलावा कुछ विदेशी यात्री भी हैं जो गुप्त वंश के शासन काल में भारत आए। कौन कौन है? वेनसांग है और फाह्यान है। ये कहाँ आए हैं? भारत आए हैं गुप्त वंश के टाइम पीरियड में। और इनके जो इन्होंने जो वर्णन किया है भारत का, जब ये भारत आए हैं और इस समय भारत है और इसके बारे में उन्होंने लिखा अपनी किताब में, ठीक है, और वो एक महत्वपूर्ण विदेशी वृत्तांत है, वृत्तांत है जिससे हमें गुप्त वंश के बारे में जानकारी मिलती है। क्लियर है? ये सब क्या है? गुप्त वंश को जानने के स्रोत हैं। क्लियर है? आपको याद करना ही है। अब देखते हैं एक बार वंशावली के बारे में।
ठीक है, आदि पुरुष कौन है गुप्त वंश के? श्रीगुप्त है। उसके बाद कौन है? घटोत्कच। फिर आया है महत्वपूर्ण शासक चंद्रगुप्त प्रथम। कौन है? चंद्रगुप्त प्रथम। उसके बाद कौन है? समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त के बाद कौन है? रामगुप्त। और रामगुप्त के बाद कौन है? चंद्रगुप्त द्वितीय। कौन है? चंद्रगुप्त द्वितीय। अब ऐसा नहीं है कि रामगुप्त के पुत्र चंद्रगुप्त है, उनके भाई हैं, ठीक है। जो रामगुप्त के भाई कौन है? चंद्रगुप्त द्वितीय है, ये इनके पुत्र नहीं है। क्लियर है? चंद्रगुप्त द्वितीय के बाद कौन है? कुमार गुप्त है। कुमार गुप्त के बाद स्कंदगुप्त और अंत में कौन है? विष्णुगुप्त। ये क्या है? गुप्त वंश के कुछ महत्वपूर्ण शासकों की सूची है। गुप्त वंश के कुछ महत्वपूर्ण शासकों की सूची है। अब एक क्वेश्चन यहां से पूछता है कि किस शासक ने कौन सी उपाधि ली, तो इस टेबल पे ही मैं लिखने का प्रयास करता हूं कि आप लोगों को इस टेबल में याद हो जाए कि कौन से शासक ने कौन सी उपाधि धारण की है, ठीक है। यहीं पर ही याद करने का प्रयास करेंगे। श्रीगुप्त ने आदिराज एवं महाराज की उपाधि ली है, ठीक है। श्रीगुप्त ने आदिराज एवं महाराज की उपाधि धारण की थी। क्लियर है? आदि पुरुष है आदिराज और महाराज। अच्छा, महाराज का मतलब यहां पर क्या था? सामंत। अभी कुछ देर पहले पढ़े ना कि जो गुप्त थे क्या थे? आरंभ में कुषाणों के सामंत थे और बाद में इन्होंने सत्ता हासिल करके गुप्त साम्राज्य की स्थापना कर दी। आदि पुरुष कौन है? श्रीगुप्त हैं। इनके द्वारा आदिराज एवं महाराज की उपाधि ली गई थी। इससे सिद्ध हो गया क्या कि ये स्वतंत्र शासक तो नहीं थे, क्योंकि इन्होंने क्या लिया है? महाराज की उपाधि ली है। मतलब क्या है, ये इंडिपेंडेंट शासक नहीं रहे। कौन है? श्रीगुप्त, क्योंकि इन्होंने महाराज की उपाधि ली है। और महाराज का मतलब क्या था उस समय? सामंत था। क्लियर है? उसके बाद कौन आया? घटोत्कच। कौन आया? घटोत्कच। इन्होंने भी महाराज की उपाधि ली है, मतलब ये भी इंडिपेंडेंट या फिर बोलना चाहिए स्वतंत्र शासक नहीं रहे। कौन है? घटोत्कच जी। ठीक है, ये दोनों क्या है? स्वतंत्र शासक नहीं रहे, बल्कि इन्होंने सामंत के द्वारा धारण की जाने वाली उपाधि महाराज को धारण किया है। ठीक है, अंततः चंद्रगुप्त प्रथम के द्वारा, चंद्रगुप्त प्रथम के द्वारा महाराजाधिराज की उपाधि धारण की गई है, ना कि महाराज की। इसको धारण की है महाराजा धीराज की उपाधि धारण की है। मतलब सिद्ध हो गया क्या कि चंद्रगुप्त प्रथम ही क्या थे? एक शासक थे, और ये इन्होंने वास्तविक रूप से सत्ता संभाली है और इन्होंने महाराज की उपाधि का त्याग करके महाराजा धीराज की उपाधि धारण की है। क्लियर है ये? उसके बाद भारत का नेपोलियन कहे जाने वाले कौन आते हैं? समुद्रगुप्त आते हैं, जिन्होंने लगभग लगभग पूरे भारत पर कब्जा कर लिया, ठीक है। और इन्होंने कौन सी उपाधि ली है? पराक्रमांक की उपाधि ली है। हालांकि इनकी उपाधियां और भी हैं, लेकिन इस टेबल में कुछ जो महत्वपूर्ण उपाधि है उसी को लिखा हूं मैं, ठीक है। समुद्रगुप्त के द्वारा पराक्रमांक की उपाधि ली गई थी, ठीक है, और इन्हें भारत का नेपोलियन भी कहते हैं। समुद्रगुप्त कौन है? रामगुप्त है, जो बहुत ही कम समय शासन करेंगे, ठीक है। उसके पश्चात कौन आएंगे? चंद्रगुप्त द्वितीय जी, जो रामगुप्त के भाई हैं, उन्होंने विक्रमादित्य एवं विक्रमांक की उपाधि धारण की है, ठीक है। चंद्रगुप्त द्वितीय ने विक्रमादित्य एवं विक्रमांक की उपाधि धारण की थी और गुप्त वंश के सबसे प्रतापी शासकों में एक थे कौन है? चंद्रगुप्त द्वितीय जी, जिन्होंने विक्रमादित्य एवं विक्रमांक की उपाधि धारण की है। उसके बाद कौन आया? कुमार गुप्त है। कौन है? कुमार गुप्त जी, जिन्होंने महेंद्रादित्य की, कौन सी उपाधि? महेंद्रादित्य की उपाधि धारण की थी कुमार गुप्त ने, ठीक है। फिर कौन आता है? स्कंद गुप्त। हमने पढ़ा कुछ देर पहले स्कंद गुप्त का भीतरी अभिलेख, वही स्कंद गुप्त है। इन्होंने सक्रादित्य और कर्मादित्य की उपाधि ली। कौन सी उपाधि? सक्रादित्य एवं कर्मादित्य की उपाधि धारण की है। क्लियर है? ये उपाधियां आपको याद करनी है। मैं कोशिश किया हूं कि आपको इसी चार्ट से ही याद हो जाए। क्लियर है? देखते हैं कुछ और फैक्ट्स इन शासकों के बारे में। अब डिटेल में देखेंगे कि कौन-कौन से महत्वपूर्ण शासक हैं और उन्होंने कौन-कौन से कार्य किए हैं, उसके बारे में अब जानने का प्रयास करते हैं। ठीक है, देखते हैं अब गुप्त वंश के शासकों के बारे में इंडिविजुअली जानने का प्रयास करते हैं कि कौन-कौन से कार्य इनके द्वारा किए गए हैं जो हमें एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण लगने वाले हैं, ठीक है, या फिर एग्जाम में पूछ सकता है, वो अपन देखने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले देखते हैं श्रीगुप्त के बारे में। श्रीगुप्त बताया क्या, इन्होंने आदिराज एवं महाराज की उपाधि ली है और यही क्या थे, गुप्त वंश के आदि पुरुष थे, ठीक है। प्रभावती के पूना ताम्रपत्र, प्रभावती के पूना ताम्रपत्र में श्रीगुप्त को गुप्त वंश का आदि पुरुष बताया गया है, ठीक है। कहां बताया गया है? प्रभावती के पूना ताम्रपत्र में श्रीगुप्त जी को क्या बोला गया है, गुप्त वंश का आदि पुरुष बताया गया है। और इन्होंने उपाधि ली कौन सी? आदिराज एवं महाराज की। आदिराज एवं महाराज की उपाधि श्रीगुप्त के द्वारा धारण की गई थी। कुछ देर पहले बताया हूं मैं क्या, महाराज की जो उपाधि है वह सामंतों के द्वारा धारण की जाती थी। इसी कारण श्रीगुप्त को क्या माना गया है, सामंत माना गया है, ना कि बोला गया है स्वतंत्र शासक, ठीक है। ये क्या थे, स्वतंत्र शासक नहीं थे, बल्कि इन्होंने महाराज की उपाधि के साथ शासन किया। इसी कारण इन्हें वास्तविक शासक नहीं माना जा रहा है, ठीक है, क्योंकि इन्होंने महाराज की उपाधि ली है। अब एक चीनी यात्री है, उनका नाम है क्या है, इत्सिंग। नाम क्या है, इत्सिंग। कहते हैं क्या, अपने यात्रा वृतांत में कहते हैं ये कि श्रीगुप्त ने, श्रीगुप्त ने सारनाथ के निकट चीनी यात्रियों के सुविधा के लिए क्या बना है, एक मंदिर का निर्माण करवाया था। कौन कहता है, चीनी यात्री, चीनी यात्री इत्सिंग कहता है क्या कि श्रीगुप्त ने सारनाथ के निकट चीनी यात्रियों के लिए क्या बनाया है, उनकी सुविधा के लिए एक मंदिर का निर्माण करवाया था। श्रीगुप्त के बारे में इतना याद रखना है, ठीक है। अब इसके बाद कौन आया है, घटोत्कच आया है।
श्रीगुप्त के बाद राजा कौन बना है? घटोत्कच राजा बने हैं, जिन्होंने भी महाराज की उपाधि ली है। इन्होंने भी महाराज की उपाधि ली है। मतलब क्या बोल रहे हैं, चाह रहे हैं, ये भी स्वतंत्र शासक नहीं रहे हैं, ठीक है, ऐसा माना गया इतिहासकारों के द्वारा, क्योंकि इन्होंने महाराज की उपाधि ली है। लेकिन ठीक है, प्रभावती का क्या है? रिद्धिपुर ताम्रपत्र। प्रभावती का क्या है? रिद्धिपुर ताम्रपत्र है, जिसमें घटोत्कच को क्या बोला गया है? प्रथम शासक बताया गया है, ठीक है। होल्ड करना, सुनिए मेरी बात, ठीक है। इन्होंने महाराज की उपाधि ली है, इसलिए अधिकांश इतिहासकार इन्हें स्वतंत्र शासक नहीं मानते हैं। लेकिन प्रभावती के रिद्धिपुर ताम्रपत्र में घटोत्कच को क्या बताया गया है? प्रथम शासक बताया गया है। यही याद रखना है आपको घटोत्कच के बारे में, ठीक है। <coughs> इनके पश्चात कौन बने हैं? चंद्रगुप्त प्रथम क्या बने हैं? गुप्त वंश के अगले शासक बने हैं, जिन्हें गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। कौन है? चंद्रगुप्त प्रथम। और इन्हें क्या बोलते हैं? गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक कहते हैं, क्योंकि इन्होंने महाराजा धीराज की उपाधि ली। कौन सी उपाधि? महाराजा धीराज की उपाधि। कुछ देर पहले पढ़े ना अपन, महाराजा धीराज की उपाधि सामंतों के द्वारा धारण नहीं की जाती थी, इसी कारण क्या बोल रहे हैं, ये क्या थे? गुप्त वंश के वास्तविक संस्थापक थे, ठीक है। अब संस्थापना कर दिए, स्थापना कर दी है, स्थापना करने में क्या करेंगे? खुद का विवाह करेंगे, ठीक है, खुद का विवाह करेंगे। और इन्होंने लिच्छवी कुल की राजकुमारी कुमार देवी से विवाह किया है। किससे विवाह किया है? लिच्छवी कुल की राजकुमारी कुमार देवी से विवाह किया है। और इस कुमार देवी से एक पुत्र उत्पन्न हुआ है, नाम क्या है उसका? समुद्रगुप्त। नाम क्या है उनका? समुद्रगुप्त। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे ध्यान सुनिए। चंद्रगुप्त प्रथम की पत्नी का नाम क्या है? कुमार देवी, ठीक है। और इनसे एक पुत्र हुआ कौन है? समुद्रगुप्त। एक पॉइंट छूटा क्या कि चंद्रगुप्त प्रथम का राज्याभिषेक कब हुआ था? 319 ईस्वी में। कब हुआ है? 319 ईस्वी में चंद्रगुप्त प्रथम का राज्याभिषेक हुआ है। अच्छा, अपन ईसा पूर्व से अब ईस्वी में आ चुके हैं ना, याद रखना आप लोग, ईसा पूर्व से अपन अपन ईस्वी में कदम रख चुके हैं। 319 ईस्वी की बात है जब चंद्रगुप्त प्रथम का क्या हुआ था? राज्याभिषेक हुआ था। और इसी शुभ अवसर पर क्या स्टार्ट किया गया है? गुप्त संवत स्टार्ट किया गया है, ठीक है। जिस दिन, जिस ईयर में बोलना चाहिए, ठीक है, चंद्रगुप्त प्रथम का राज्याभिषेक हुआ था, क्या स्टार्ट किया गया है? गुप्त संवत प्रारंभ कराया गया है। हम लोग पढ़े ना, हिजरी संवत भी पढ़ चुके हैं, अब क्या पढ़ लिए? गुप्त संवत भी पढ़ चुके हैं। कई बार जो हाई लेवल क्वेश्चन है, मतलब जो एग्जाम है, उसमें ऐसे क्वेश्चन जज्बाती करते हैं। ऐसा ही एक जज्बाती, जज्बात से खेलने वाला क्वेश्चन आया था, जिसे पूछा गया था क्या शक संवत और गुप्त संवत के बीच कितने सालों का डिफरेंस है, ये पूछा गया क्वेश्चन, ठीक है। याद रखना, जो गुप्त संवत कब स्टार्ट हुआ है? 319 ईस्वी में। जबकि शक संवत कब होगा? 78 ईस्वी में स्टार्ट होगा। शक संवत कब होगा? 78 एडी में स्टार्ट होगा। दोनों के बीच डिफरेंस निकालो, 319 माइनस अठहत्तर कर दो, कितना आता है? वही जो होगा क्या होगा? दोनों के मध्य का होगा डिफरेंस होगा। इतने बीच का ही अंतर रहेगा दोनों के मध्य, क्योंकि दोनों किसमें है? एडी में है। क्लियर है? क्लियर है ना? गुप्त संवत कब स्टार्ट किया गया? 319 ईस्वी में, जब चंद्रगुप्त प्रथम का राज्याभिषेक किया गया था, ठीक है। जबकि शक संवत कब हुआ है? 78 एडी में स्टार्ट किया गया था। चंद्रगुप्त प्रथम के सिक्कों पर, ठीक है, चंद्रगुप्त प्रथम के सिक्कों पर चंद्रगुप्त प्रथम के साथ साथ उनकी पत्नी कुमार देवी के नाम का भी अंकन है, ठीक है। क्या बोल रहा हूं मैं? चंद्रगुप्त प्रथम के सिक्कों पर चंद्रगुप्त प्रथम के साथ साथ उनकी पत्नी कुमार देवी के नाम का भी अंकन है। क्लियर है? एक होमवर्क लिखना आप लोग, विक्रम संवत कब स्टार्ट हुआ था, ठीक है, विक्रम संवत कब स्टार्ट हुआ था, इस वीडियो पे कमेंट करना आप लोग प्लीज, ठीक है। और अगर नहीं बन पाया तो व्हाट्सएप पर पूछ लेना, से बताऊंगा मैं कि कब स्टार्ट हुआ था। थोड़ा होमवर्क जरूरी है, आप लोग करते नहीं होमवर्क, ठीक है। क्या हो गया? सिक्कों पर अपना एवं कुमार देवी, कुमार देवी के नामों का अंकन कराया किसने? चंद्रगुप्त प्रथम ने। ये क्या थे? गुप्त वंश के वास्तविक संस्थापक थे। अब देखते हैं चंद्रगुप्त प्रथम के पुत्र समुद्रगुप्त के बारे में, ठीक है। ये एक बहुत ही प्रतापी शासक थे। कौन? समुद्रगुप्त। और इन्होंने बहुत सारी उपाधियां ली हैं। देखते हैं उन उपाधियों के बारे में कि कौन-कौन सी उपाधियां समुद्रगुप्त के द्वारा धारण की गई है। पहला क्या है? पराक्रमांक। पहला क्या है? पराक्रमांक। दूसरा है भारत का नेपोलियन। इन्हें भारत का नेपोलियन कहा बोला गया है। किसने कहा है? विंसेंट स्मिथ ने। विंसेंट स्मिथ ने इनके शासन में जो राज्य है, जो राज्य है, राज्य के क्षेत्रफल को देखकर क्या बोला है? भारत का नेपोलियन कहा है। किसने कहा है? विंसेंट स्मिथ ने कहा है कि विभिन्न अभियानों के माध्यम से, ठीक है, समुद्रगुप्त ने गुप्त वंश का बहुत ज्यादा साम्राज्य विस्तार किया और इसी कारण विंसेंट स्मिथ ने क्या बोला, उन्हें भारत का नेपोलियन कहा है। क्लियर है? इसके बाद इन्होंने व्याघ्रहंता या फिर व्याघ्र पराक्रम की उपाधि भी ली है। व्याघ्रहंता मतलब बाघ को मारने वाला, <coughs> सॉरी, व्याघ्र, व्याघ्रहंता फिर व्याघ्र पराक्रम की उपाधि ली है। इसके अलावा अप्रतिरथ एवं धरणी बंद की उपाधि भी समुद्रगुप्त के द्वारा धारण की गई थी। कौन कौन सी उपाधि है? पराक्रमांक, भारत का नेपोलियन, व्याघ्रहंता, व्याघ्र पराक्रम, अप्रतिरथ एवं धरणी बंद की उपाधि समुद्रगुप्त के द्वारा धारण की गई थी। ठीक है, अभी कुछ देर पहले मैंने पढ़े हैं कि समुद्रगुप्त के बारे में जानकारी कहां से मिलती है? प्रयाग प्रशस्ति एवं एरण प्रशस्ति से समुद्रगुप्त के बारे में जानकारी मिलती है। ठीक है, चा, एक बार चार मार्क्स में या दो मार्क्स में प्रयाग प्रशस्ति के बारे में लिखने का प्रयास करना। ठीक है, ये होमवर्क है आपका, प्रयाग प्रशस्ति के बारे में लिखिए।
ठीक है, देखते हैं प्रयाग प्रशस्ति है क्या। हम लोग सबको इतना तो पता है क्या कि समुद्रगुप्त के बारे में है। जो प्रयाग प्रशस्ति है वह समुद्रगुप्त के बारे में है, इतना तो हम लोग सबको जानते हैं क्योंकि अभी कुछ देर पहले पढ़ चुके हैं। ठीक है, अब सुनना है इसके बारे में इतिहास क्या कहता है। आरंभ में जो ये प्रयाग प्रशस्ति है किसका था? अशोक का कौशाम्बी अभिलेख था। क्या था ये? अशोक का, सम्राट अशोक जो मौर्य वंश के थे उनका कौशाम्बी अभिलेख था और उसके ऊपर ही, ठीक है, उसके ऊपर ही समुद्रगुप्त ने अपना अभिलेख खुदवा दिया है। बताओ भाई, ठीक है, क्या था मूल रूप से ये? अशोक का कौशाम्बी अभिलेख था जिसके ऊपर समुद्रगुप्त ने कराया है अपना खुद का अभिलेख खुदवाया है। और इसे तैयार किसने किया है? समुद्रगुप्त के दरबारी कवि हरिसेन जी ने इस अभिलेख को तैयार किया। किसने किया है? समुद्रगुप्त के दरबारी कवि हरिसेन जी ने इसे तैयार किया है और यह अभिलेख चंपू शैली में लिखा गया है। कौन शैली में? चंपू शैली। इसका मतलब क्या है? गद्य और पद्य दोनों में लिखा गया है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? चंपू शैली कहते हैं। ठीक है, कोई और मतलब नहीं है। चंपू शैली का मतलब क्या है? गद्य और पद्य दोनों शैलियों में, गद्य पद्य शैली में यह अभिलेख लिखा गया है जिसे समुद्रगुप्त के दरबारी कवि हरिसेन जी ने तैयार किया था। और इस अभिलेख में, प्रयाग प्रशस्ति में समुद्रगुप्त को धार्मिक वीर कविराज एवं धरती पर चलने वाला देवता बताया गया है। क्या क्या बताया गया है? धार्मिक वीर कविराज एवं धरती पर चलने वाला देवता बताया गया इसको समुद्रगुप्त को बताया गया है। यही लिखना है आपको प्रयाग प्रशस्ति के बारे में। ठीक है, अब सबसे पहले क्या था ये? अशोक कौशाम्बी अभिलेख था जिस पर इन्होंने अपना अभिलेख खुदवा दिया और अंततः जहांगीर के द्वारा, जहांगीर के द्वारा इस अभिलेख को इलाहाबाद स्थानांतरित करवाया गया था। क्लियर है? ये भी हम पढ़े हैं कुछ दिन पहले। ठीक है, जब अशोक का अभिलेख पढ़ रहे थे वहां पर यह पॉइंट लिखवाऊं मैं कि अंततः इस जहांगीर के द्वारा, मुगल बादशाह जहांगीर के द्वारा इस प्रयाग प्रशस्ति को बाद में इलाहाबाद स्थानांतरित करवाया गया था। क्लियर है? अब देखते हैं समुद्रगुप्त के दूसरे अभिलेख एरण प्रशस्ति के बारे में। ठीक है, इस एरण प्रशस्ति में समुद्रगुप्त को दानवीर बताया गया। क्या बताया गया है? दानवीर कहा गया है। एरण प्रशस्ति में समुद्रगुप्त को दानवीर बताया गया है और साथ ही साथ इस एरण प्रशस्ति में समुद्रगुप्त की पत्नी दत्त देवी का भी नाम है। किसका नाम है? समुद्रगुप्त की पत्नी <coughs> दत्त देवी का नाम भी आता है। क्लियर है? अब देखते हैं समुद्रगुप्त के विजय अभियानों के बारे में।
ठीक है, कुछ देर पहले हमने जानने का प्रयास किया है समुद्रगुप्त के बारे में कि कितने महान शासक थे, उनके बारे में जस्ट इंट्रोडक्शन देखे हैं। अब देखते हैं समुद्रगुप्त के विजय अभियानों के बारे में। प्री के दृष्टिकोण से या मेंस के दृष्टिकोण से ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है और मेंस में ये क्वेश्चन पूछ भी चुका है कि समुद्रगुप्त के विजय अभियानों के बारे में लिखिए। ठीक है, डालिए हेडिंग समुद्रगुप्त का विजय अभियान। तो समुद्रगुप्त का जो विजय अभियान है, जो एनेक्सेशन है भारत के विभिन्न क्षेत्रों पर, उसको कुछ पार्ट्स में डिवाइड किया है। कुल पाँच भागों में डिवाइड किया गया समुद्रगुप्त का विजय अभियान। ठीक है, देखते हैं इसके बारे में कि कौन कौन से क्षेत्रों पर समुद्रगुप्त ने विजय प्राप्त करके गुप्त वंश का पताका लहराया है। ठीक है, सबसे पहला आता है क्या, आर्यवर्त प्रदेशों पर विजय। पहला कौन सा है, आर्यवर्त प्रदेशों पर विजय। ठीक है, आर्यवर्त क्या होता है, ब्रह्म ऋषि क्या होता है, ये सब मैं पढ़ा चुका हूं जब पढ़ाया हूं वैदिक काल, यहां पर मैं फिर से रिपीट नहीं करूंगा। ठीक है, ये सब चीजें आपको याद होनी चाहिए। आर्यवर्त क्या होता है, ब्रह्मर्षि क्या होता है, ये सब मैं बता चुका हूं। ठीक है, आर्यवर्त प्रदेशों पर विजय मतलब मोटा मोटा बोलना चाहिए उत्तर भारत के क्षेत्र पर विजय अभियान लगा चालू स्टार्ट किया किसने, समुद्रगुप्त ने। और ये आर्यवर्त प्रदेशों पर विजय भी दो चरणों में संपन्न हुए। कितने चरण में? दो चरणों में संपन्न हुई है, जहां पहले चरण में समुद्रगुप्त ने तीन राजाओं को पराजित किया था, जबकि दूसरे चरण में कितने राजाओं को, नौ राजाओं को पराजित किया है। ठीक है, जो आर्यवर्त प्रदेशों पर विजय है वह दो भागों में, दो चरणों में संपन्न हुई है, जहां पहले चरण में समुद्रगुप्त ने तीन राजाओं को एवं दूसरे चरण में नौ राजाओं को पराजित किया है और समस्त उत्तर भारत पर अब गुप्त वंश का या फिर बोलना चाहिए समुद्रगुप्त का अधिकार हो गया है। ठीक है, इसके बाद कहां पे उन्होंने अभियान किया है, आटविक प्रदेशों पर विजय। क्या है? आटविक प्रदेशों पर विजय मतलब क्या है, जंगल क्षेत्र जो है उन पर विजय अभियान किया है। किसने किया है? समुद्रगुप्त ने किया है। अर्थात मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ का जो सघन जंगल वाला इलाका है वहां पर भी उन्होंने क्या किया है, विजय अभियान किया है और उन क्षेत्रों को भी गुप्त वंश के अंतर्गत शामिल कर लिया है। वही अगला है आटविक प्रदेशों पर विजय, मतलब जंगली क्षेत्रों पर उन्होंने विजय प्राप्त की है। ठीक है, फिर क्या आता है, दक्षिण विजय अभियान। आर्यवर्त हो गया, आर्थिक प्रदेश हो गया, अब क्या किया है, दक्षिण विजय अभियान किया है। और दक्षिण विजय अभियान के दौरान समुद्रगुप्त ने 12 राजाओं को पराजित किया है। कितने राजाओं को? 12 राजाओं को पराजित किया है। हम छत्तीसगढ़ में पढ़ते हैं ना कि समुद्रगुप्त के दक्षिणापथ विजय अभियान के दौरान व्याघ्र राज को और महेंद्र सेन को पराजित किया था। सबको सबको पता है, मतलब सब पढ़ चुके हैं। ठीक है, वही समुद्रगुप्त है जो क्या कर रहे हैं, दक्षिण विजय अभियान कर रहे हैं और इन्होंने इस अभियान के अंतर्गत 12 राजाओं को पराजित किया है। अब पराजित करने के पश्चात उस राज्य का क्या करना है, इसकी पॉलिसी निर्धारित करने के लिए समुद्रगुप्त ने तीन नीति अपनाई है। ठीक है, विजय अभियान तो कर दिया है, लेकिन इस विजय अभियान में उन्होंने तीन नीतियाँ बोलना चाहिए, तीन पॉलिसी फॉलो की है। कौन कौन सी? ग्रहण, मोक्ष और अनुग्रह। कौन कौन से? ग्रहण, मोक्ष और अनुग्रह। ग्रहण का मतलब क्या है? उन्होंने राज्य का अधिग्रहण कर लिया है, राज्य का सीधे सीधे अधिग्रहण कर लिया है और अब वह राज्य गुप्त साम्राज्य के अंतर्गत आ गया है, ठीक है। दूसरा क्या है? मोक्ष। मोक्ष मतलब क्या बोल रहे हैं? जो भी शत्रु शासक है उसने झुकने से इनकार किया है तो सीधे सीधे उसे मोक्ष प्रदान कर दिया, मतलब मृत्यु दंड दिया है, उसे मार दिया, शत्रु को मार दिया। यही उनकी क्या है? दूसरी नीति है। और तीसरी नीति क्या है? अनुग्रह। अनुग्रह का मतलब क्या है? दया करके, ठीक है। अगर वो राजा रिक्वेस्ट कर रहा है <coughs> सॉरी, अगर वो राजा रिक्वेस्ट कर रहा है तो दया करके उन्हें उनका राज्य वापस कर देना। यही पॉलिसी अपनाई किसने? समुद्रगुप्त ने अनुग्रह की नीति अपनाई है, जिसके तहत उन्होंने जो राजा पराजित किया था उसे उनका राज्य दया खाकर या फिर दया के दया के वश में आकर उन्हें उनका राज्य वापस कर दिया है, ठीक है। ये हो गया हमारा क्या? दक्षिण विजय अभियान हो गया। इसके अलावा उन्होंने कुछ समवर्ती क्षेत्रों पर भी विजय अभियान किया। समवर्ती मतलब भारत से लगा हुआ क्षेत्र, कहां कहां पर? चीन एवं पूर्वी बंगाल तथा देश के अन्य कुछ समवर्ती इलाकों पर भी समुद्रगुप्त ने विजय अभियान किया था। वहां तक भी गुप्त वंश का विस्तार हो चुका था। कहां कहां पर? चीन तक और पूर्वी बंगाल वाले क्षेत्र पर भी समुद्रगुप्त ने गुप्त वंश का विजय पताका लहराया था, ठीक है। अब देखते हैं विदेशी शासकों से समुद्रगुप्त के संबंध कैसे थे। जो विदेशी शासक भारत में आकर शासन कर रहे हैं उनसे संबंध कैसे थे समुद्रगुप्त के। इन्होंने विदेशी शासकों को भी पराजित किया। कौन कौन है वो? शक, मुरुंड, कुषाण एवं पूरी एशिया के अन्य विदेशी शासकों को भी समुद्रगुप्त ने पराजित किया था, ठीक है। एक क्वेश्चन अगर पूछ लिया कि विंसेंट स्मिथ ने समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन क्यों कहा है, तो कुछ नहीं करना आपको, ये सब लिखना फैक्ट और अंत में लिखना कि इतने भारी भरकम साम्राज्य विस्तार तथा इतना ज्यादा राज्य फैलाने के कारण विंसेंट स्मिथ ने समुद्रगुप्त को भारत के नेपोलियन की संज्ञा दी है। क्लियर है? ऐसे ही लिखना है, आंसर बनाना है, ठीक है। क्योंकि समुद्रगुप्त से पहले जो गुप्त वंश का जो क्षेत्रफल है, साम्राज्य है, वो बहुत छोटा था, लेकिन इन्होंने अपने कुशल सैन्य नेतृत्व के बल पर गुप्त वंश को अखिल भारतीय बना दिया। मतलब पूरे लगभग लगभग भारत पर अब गुप्त वंश का अधिकार हो गया था समुद्रगुप्त के योग्य नेतृत्व क्षमता के कारण। क्लियर है?
अब इनके द्वारा, समुद्रगुप्त के द्वारा छह स्वर्ण सिक्के चलाए गए हैं, ठीक है। कितने सिक्के? छह स्वर्ण सिक्के चलाए गए हैं, जिसमें धनु एक क्या है, धनुर्धारी है, दूसरे में क्या था, गरुड़, तीसरे में व्याघ्रहरण मतलब बाघ को मारते हुए चित्र की बनाया गया है। अगला क्या है, अश्वमेध यज्ञ का चित्र है, ठीक है। इसके अलावा परशु एवं अंत में क्या है, वीणा वादन। इन छह सिक्कों का प्रचलन समुद्रगुप्त ने कराया था। ये सभी कैसे हैं, स्वर्ण सिक्के हैं। कैसे हैं? स्वर्ण सिक्के हैं। धनुर्धारी, गरुड़, व्याघ्रहरण, अश्वमेध, परशु एवं वीणा वादन, इन छह तरह के स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन समुद्रगुप्त ने करवाया था, ठीक है। ठीक है। समुद्रगुप्त की पत्नी का नाम क्या है? दत्त देवी। समुद्रगुप्त और दत्त देवी से दो पुत्र हुए हैं। कितने पुत्र हुए हैं? दो पुत्र। नाम क्या उनके? रामगुप्त एवं चंद्रगुप्त द्वितीय। समुद्रगुप्त कितने पुत्र हैं? दो पुत्र हैं। नाम क्या उनके? रामगुप्त और चंद्रगुप्त द्वितीय। बड़े पुत्र का नाम क्या है? रामगुप्त। रामगुप्त, जबकि छोटे पुत्र कौन है? चंद्रगुप्त द्वितीय। और ऑब्वियस सी बात है, समुद्रगुप्त के बाद कौन बनेगा? बड़ा पुत्र अगला शासक बनेगा। बड़ा पुत्र कौन है? रामगुप्त बड़े ज्येष्ठ पुत्र हैं और समुद्रगुप्त के पश्चात वे ही शासक बनेंगे। लेकिन रामगुप्त कैसे हैं? अयोग्य है। रामगुप्त कैसे हैं? समुद्रगुप्त के कंपैरिजन में एक अयोग्य शासक हुए हैं और वे शकों से पराजित हो गए हैं। जो रामगुप्त हैं वे शकों से पराजित हो गए हैं, हार गए हैं। जब हार गए हैं तब उन्होंने अपनी पत्नी, ठीक है, रामगुप्त ने अपनी पत्नी ध्रुव देवी को, ठीक है, अपनी पत्नी ध्रुव देवी को शकों को गिफ्ट करना, शकों को देना स्वीकार कर लिया। ठीक है, जब शकों से हार गए हैं तब रामगुप्त अपनी पत्नी ध्रुव देवी को शकों को देने के लिए तैयार हो गए हैं। लेकिन उनके भाई कौन है? चंद्रगुप्त द्वितीय। चंद्रगुप्त द्वितीय इस बात से सहमत नहीं है और उन्होंने रामगुप्त की हत्या की है। रामगुप्त की हत्या करके ध्रुव देवी से विवाह कर लिया। किसने? चंद्रगुप्त द्वितीय ने। और वही वो क्या बनेंगे? अब गुप्त वंश के अगले शासक बनेंगे। ठीक है, इसके पश्चात वो कहां जाएंगे? शकों के पास जाएंगे और उन्होंने शकों को भी पराजित किया। चंद्रगुप्त द्वितीय ने शकों को भी पराजित करके ध्रुव देवी के हुए अपमान का बदला ले लिया है। ठीक है, अपमान दो जगह से हुआ था, पहला रामगुप्त ने क्या है, इनको भी मारा है, और जो शक हैं जिन्होंने ऐसी डिमांड रखी है उनको भी पराजित किया है किसने? चंद्रगुप्त द्वितीय ने। और ये भी गुप्त वंश के महानतम शासकों में से एक थे। ठीक है, इनके बारे में अब देखते हैं। डालिए हेडिंग चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में। क्लियर है? देखते हैं चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में।
ठीक है, शासक कौन अगले? चंद्रगुप्त द्वितीय। अब चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपनी दो राजधानी बनाई है। कितनी राजधानी? अपनी दो राजधानी बनाई। कौन कौन सी? पहली राजधानी क्या है? पाटलिपुत्र। पहली राजधानी क्या है? पाटलिपुत्र। जबकि इन्होंने उज्जैनी को अपनी द्वितीय राजधानी का दर्जा दिया है। किसने? चंद्रगुप्त द्वितीय ने उज्जैनी को अपनी द्वितीय राजधानी का दर्जा दिया है। पहली कौन सी है? पाटलिपुत्र है। अच्छा, क्वेश्चन पूछता है कि इनमें से किस शासक के बचपन का नाम देवश्री था या देवगुप्त था? ध्यान देना, चंद्रगुप्त द्वितीय के बचपन का नाम क्या था? देवगुप्त, देवश्री या फिर देवराज। ठीक है, इनके ही बचपन का नाम है। और ये नाम इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि इनके सिक्कों पर भी ये देवश्री नाम ही अंकित है, इसीलिए आपको याद रखना है। ठीक, वरना कोई शौक नहीं बचपन के नाम पढ़ाने का। किसी के बचपन का नाम चिंटू होता है, किसी का नाम बिट्टू होता है, ठीक है, वो महत्वपूर्ण नहीं है क्योंकि लेकिन इनके सिक्के पर लिखा हुआ है, इसीलिए आपको जानना महत्वपूर्ण है। बचपन का नाम क्या है? देवगुप्त, देवश्री और देवराज। किनके बचपन का नाम है? चंद्रगुप्त द्वितीय के बचपन का नाम है। अब क्वेश्चन आएगा कि चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में जानकारी कहां से मिलती है? तो मेहरौली के स्तंभ लेख से, मेहरौली के स्तंभ लेख से, मथुरा अभिलेख से एवं उदयगिरी गुहा लेख से गुप्त वंश के शासक चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में जानकारी मिलती है। ठीक है, उदयगिरी गुहा लेख मतलब उदयगिरी कहाँ है? उड़ीसा में। कहाँ ये? उड़ीसा में है। और इन सब अभिलेखों से चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में जानकारी मिलती है। हमने देखा है क्या समुद्रगुप्त ने लगभग लगभग पूरे भारत पर कब्जा कर लिया है और गुप्त वंश का सर्वाधिक विस्तार किया है, लेकिन अभी भी कुछ क्षेत्र <coughs> गुप्त डायनेस्टी के बाहर है। जैसे कि क्या है, गुजरात वाला एरिया है जहां पर अभी शक वंश का शासन है। कहां पर? गुजरात वाले एरिया में अभी शक शासन कर रहे हैं। वही बंगाल वाला एरिया है जहां ये कुछ क्षेत्र हैं जो अभी गुप्ता डायनेस्टी से बाहर हैं। ठीक है, इसी कारण चंद्रगुप्त द्वितीय की योजना क्या है कि इन क्षेत्रों पर भी विजय प्राप्त करके यहां पर भी गुप्त वंश का साम्राज्य विस्तार किया जाए। इसीलिए समुद्रगुप्त द्वारा जो डायनेस्टी दी गई है उसका भी विस्तार करेंगे कौन? चंद्रगुप्त द्वितीय। और इसी कड़ी में उन्होंने किस पर आक्रमण किया है? शकों पर आक्रमण किया। हमने देखा कुछ देर पहले क्या, चंद्रगुप्त द्वितीय के भाई थे कौन? रामगुप्त, और वो शकों से हार गए थे। उन्होंने अपनी पत्नी ध्रुव देवी को शकों को देना स्वीकार किया था, लेकिन इस बात से सहमत नहीं थे कौन? चंद्रगुप्त द्वितीय इस बात से सहमत नहीं थे। उन्होंने अपने भाई की भी हत्या की और शकों के अगेंस्ट क्या किया है? हमला किया, अभियान किया है, जिसके अंतर्गत उन्होंने किसको हराया है? शकवंशी शासक रुद्र सिंह तृतीय को। किसको?
शकवंशी शासक रुद्र सिंह तृतीय को पराजित किया है और इनको पराजित करने के पश्चात अब जो गुजरात में शकों वाला रीजन था उस पर भी अब गुप्तों का अधिकार हो गया है। जब इन्होंने रुद्र सिंह तृतीय को पराजित किया, मतलब शक वंश को पराजित किया, तब इन्होंने सकारी की उपाधि ली। कौन सी उपाधि? सकारी की उपाधि ली है। साथ ही साथ विक्रमादित्य की उपाधि भी चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा धारण की गई थी। क्लियर है? चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा विक्रमादित्य की उपाधि भी धारण की गई थी, याद रखना आपको, ठीक है। पश्चिमोत्तर एवं बंगाल के क्षेत्र पर भी अब क्या हो गया है, चंद्रगुप्त द्वितीय का अधिकार हो गया है। बताऊं ना, समुद्रगुप्त जितना छोड़कर गए थे उसके बाद भी साम्राज्य विस्तार किसने किया है, चंद्रगुप्त द्वितीय ने किया है। अब लगभग लगभग पूरा भारत और समवर्ती क्षेत्र, यहां सभी जगहों पर गुप्तों का अधिकार हो गया है। मतलब क्या है, गुप्त साम्राज्य जो है, गुप्त डायनेस्टी जो है, अपने उत्कर्ष पर पहुंच चुका है चंद्रगुप्त द्वितीय के समय, ठीक है। अब इनकी एक पुत्री है, नाम क्या उसका, प्रभावती। नाम क्या है, प्रभावती। प्रभावती का विवाह किससे हुआ है, वाकाटक वंशी राजा रुद्रसेन से हुआ है। ये सब हम लोग छत्तीसगढ़ में पढ़ते हैं, ठीक है, कि चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री प्रभावती का विवाह किससे हुआ है, वाकाटक वंशी राजा रुद्रसेन से हुआ था। छत्तीसगढ़ में था ना वाकाटक वंश का शासन, ठीक है, इनसे ही हुआ था प्रभावती का विवाह। मतलब चंद्रगुप्त द्वितीय के दामाद थे कौन, ये वाकाटक वंशी राजा रुद्रसेन, ठीक है। अब चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा क्या जारी किया गया है, चांदी का सिक्का। कौन सा सिक्का, चांदी का सिक्का जारी किया गया है जिस पर देवश्री अंकित है। क्या अंकित है, देवश्री अंकित है। इनके बचपन का नाम क्या था, देवगुप्त, देवश्री और देवराज। यही मैं पॉइंट हाईलाइट क्या हूं, क्या है, इनके सिक्कों पर देवश्री अंकित किया गया। कौन सिक्के पर, चांदी के सिक्कों पर देवश्री अंकित है, ठीक है। इसके अलावा चंद्रगुप्त द्वितीय ने उदयगिरी में क्या बनाया है, विष्णु मंदिर का निर्माण कराया। कहां पर, उदयगिरी यानी कि उड़ीसा में विष्णु मंदिर का निर्माण करवाया है। उपाधि कौन कौन सी इनकी, विक्रमांक, विक्रमादित्य एवं परम भागवत। कौन कौन सी उपाधि है, विक्रमांक, विक्रमादित्य एवं परम भागवत। विक्रमादित्य फिर देखें यहां पर, और सकारी की उपाधि भी ली है, ठीक है। सकारी, विक्रमादित्य, विक्रमांक और परम भागवत की उपाधि चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा धारण की गई थी। और इनके शासनकाल में एक यात्री आया है, कहां आया है, भारत आया है। नाम क्या है उनका, फाह्यान। याद रखना आपको, एक प्रसिद्ध चीनी यात्री, नाम क्या है, फाह्यान, जो चंद्रगुप्त द्वितीय के समय कहां आया था, भारत आया था। क्लियर है, ये था चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में। अब देखते हैं अगले महत्वपूर्ण शासक कुमार गुप्त के बारे में। कौन है अगले, कुमार गुप्त। बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है कुमार गुप्त, ठीक है। चार लाइन लिखा हुआ यहां पर और चार लाइन से ही क्वेश्चन आएगा अगर कुमार गुप्त के बारे में पूछता है, ठीक है।
इसके अलावा अगर आप लोगों को भरोसा नहीं है तो घटना चक्र सॉल्व कीजिए प्लीज, ठीक है। देखते हैं कुमार गुप्त के बारे में महत्वपूर्ण क्या है। ये क्या है? नालंदा के संस्थापक थे। ये क्या थे? नालंदा के संस्थापक कौन थे? कुमार गुप्त के, कुमार गुप्त थे, जो कि गुप्त वंश के व्यक्ति हैं, ठीक है। अब नालंदा को नष्ट किसने किया था? बख्तियार खिलजी ने। किसने नष्ट किया था? बख्तियार खिलजी ने, जो मोहम्मद गौरी के गुलाम थे। पढ़े ना अपन ये। नालंदा के संस्थापक कौन है? कुमार गुप्त, जो कि गुप्त वंश के हैं। जबकि नष्ट किसने किया था? मोहम्मद गौरी के गुलाम बख्तियार खिलजी ने इन्हें नष्ट किया था। अच्छा, जो नालंदा है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? ऑक्सफोर्ड ऑफ महायान भी कहते हैं, सॉरी ऑक्सफोर्ड ऑफ हीनयान भी कहते हैं, याद रखना आपको, ठीक है। मतलब बौद्ध धर्म का एक बहुत बड़ा केंद्र है कौन सा? नालंदा। बोला गया क्या? ऑक्सफोर्ड की संज्ञा दी गई है नालंदा को, जिसकी स्थापना कुमार गुप्त के द्वारा की गई थी, ठीक है। अब इनके बारे में महत्वपूर्ण और क्या है? सर्वाधिक गुप्त वंश में, गुप्त वंश में सर्वाधिक अभिलेख जारी करने वाला कौन है? कुमार गुप्त ही है, ठीक है। गुप्त वंश में सर्वाधिक अभिलेख जारी करने वाला कौन है? ये कुमार गुप्त ही है, ठीक है। और इनका एक क्या मिला है? मुद्रा भंडार मिला है। क्या मिला है? मुद्रा भंडार, जिसे माना जाता है कि सबसे बड़ा मुद्रा भंडार है। क्या बोल रहा हूं मैं? कुमार गुप्त का एक बहुत बड़ा मुद्रा भंडार मिला है, ठीक है। और कहते हैं इसे क्या? बयाना मुद्रा भंडार। क्या बोलते हैं इसको? बयाना मुद्रा भंडार कहते हैं। इसके बारे में कहा जाता है क्या कि यह भारत से प्राप्त सबसे बड़े मुद्रा भंडारों में से एक है और यहां से लगभग 623 प्रकार के सिक्के मिले हैं। 623 प्रकार के सिक्के मिले हैं इस बयाना मुद्रा भंडार से, जो किसके, किसका माना गया है? कुमार गुप्त का माना गया है। जानकारी कहां से मिलती है इनके बारे में? भिलसड़ एवं मंदसौर शिलालेख से। भिलसड़ एवं मंदसौर शिलालेख से कुमार गुप्त के बारे में जानकारी मिलती। कहां से? भिलसड़ एवं मंदसौर शिलालेख से कुमार गुप्त के बारे में जानकारी मिलती है। एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं मैं, जो नालंदा है, ठीक है, संस्थापक कौन है इसके? कुमार गुप्त है, जबकि मोहम्मद गौरी के गुलाम बख्तियार खिलजी के द्वारा इसे नष्ट किया गया था। नालंदा को हम लोग क्या बोलते हैं? ऑक्सफोर्ड ऑफ महायान, ठीक है, महायान यही सही है, ऑक्सफोर्ड ऑफ महायान, बौद्धों का नहीं बोलना चाहिए, महायान का ऑक्सफोर्ड ऑफ महायान कहा जाता है। ऑक्सफोर्ड ऑफ महायान किसको बोला गया है? इस नालंदा विश्वविद्यालय को बोला गया था, जो कि कुमार गुप्त के द्वारा बनवाया गया। क्लियर है? अब बाद के गुप्त वंश के शासक, ठीक है, और इनकी प्रशासनिक व्यवस्था के बारे में अगली क्लास में देखेंगे, ठीक है। Thank you class.